व्हाट्सअप गाइस, Samsung एक बार फिर आ चुका है एक और नया धमाका लेकर। S22 ultra की हाइप तो चल ही रही थी, उसी के साथ साथ Samsung अब एक rollable smartphone लेकर आ चुका है। Samsung ने foldable smartphone तो काफ़ी अच्छे बनाए थे, अब बारी है rollable smartphone की। मार्केट में हमें अभी तक सिर्फ एक नॉन कमर्शियल rollable smartphone देखने को मिला है, जो कि है ओप्पो का। फिर एक क्लियर डिफरेंस जो ओप्पो और Samsung के स्मार्टफोन में देखा वो ये है कि ओप्पो की स्क्रीन को बाहर आने में थोड़ा टाइम लगता है, वहीं Samsung की स्क्रीन उसके मुकाबले काफ़ी जल्दी आ जाती है। Samsung में हमें सिर्फ एक बटन प्रेस करना होता है और स्क्रीन बाहर आ जाती है। एक बात मैं क्लियर कर दूं, ये सारी प्रोटोटाइप्स हैं और Samsung ने इनके सिर्फ पेटेंट फाइल किए हैं अभी। इसके साथ ही हमें फ्लेक्स एस और Flex G भी देखने को मिला। ये डबल फोल्डिंग smartphone है, यानी कि ये स्मार्टफोन दो बार फोल्ड होता है, जिसमें से फ्लेक्स एस जो है उसमें हमें एक बेजल्स देखने को मिलेगा लेफ्ट और राइट साइड में, ताकि हम फोन को अच्छे से ग्रिप कर सकें। बट यार फ्लेक्स एस में और फ्लेक्स slidable में एक जो इशू मुझे लगा वो ये है कि इन दोनों को ही डिस्प्ले बाहर रहेगी, यानी कि इन दोनों की डिस्प्ले पे स्क्रैच आने का खतरा बहुत ज्यादा है। और हमें पता ही है कि फोल्डेबल की स्क्रीन काफी सेंसिटिव होती है, उस पर आसानी से स्क्रैच आ जाती है। नेक्स्ट स्मार्टफोन है Flex G, और ये मुझे इसी वजह से पसंद है क्योंकि ये भी एक डबल फोल्डिंग smartphone है, बट ये अंदर की तरफ फोल्ड होता है, जिससे स्क्रीन पे स्क्रैच आने का कोई भी खतरा नहीं है और साथ ही इसमें बेजल्स भी कम है। Samsung में सिर्फ स्मार्टफोन्स तक ही लिमिटेड नहीं है, Samsung foldable laptop भी ला रहा है, जो कि होगा फ्लेक्स नोट। ये एक फोल्डेबल लैपटॉप होगा जो जब फोल्ड रहेगा तो हमें इसमें थर्टीन इंच की डिस्प्ले देखने को मिलेगी। जैसे ही हम इसे अनफोल्ड करेंगे ये एक सेवनटीन इंच की फुल एचडी डिस्प्ले बन जाएगी। मैं पर्सनली slidable phone के बारे में ज़्यादा एक्साइटेड, आप किसके बारे में एक्साइटेड हैं कमेंट सेक्शन में बताना। आज के लिए बस इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।